Alright, so hey what's up everybody, this is Ajay Shinde back into the game with new video। तो दोस्तों Fire Boltt Ninja की थर्ड जनरेशन मतलब Fire Boltt Ninja 3 हमारे पास आ गई है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे इसका डिटेल में रिव्यू और आज के इस वीडियो के एंड तक आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपको ये smartwatch लेनी चाहिए या नहीं। So without wasting time let's get started. तो सबसे पहले देखते हैं इस पूरे बॉक्स का ओवरव्यू। बॉक्स ओवरव्यू की अगर बात करें तो यहाँ पर हमें फ्रंट में ही Fire Boltt Ninja 3 का एक्चुअल इमेज जो है वो देखने को मिल जाता है। 1.69 इंचेस का full touch display. Right side में यहाँ पर SpO2 monitoring, heart rate tracking, multiple sports mode, IP68 waterproof. Left side में यहाँ पर हमें 1.69 इंचेस का फुल टच डिस्प्ले, 240 × 280 का पिक्सल रेजोल्यूशन, 7 डेज की बैटरी, स्मार्ट नोटिफिकेशंस और पीछे के साइड यहाँ पर कई फीचर जो है वो मेंशन किए गए हैं। अभी बात करते हैं बॉक्स कंटेंट्स की। तो सबसे पहले हमें देखने को मिल जाती है हमारी smartwatch, एक यूजर मैनुअल, गाना का सब्सक्रिप्शन, बुक माई शो का वाउचर और वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड और साथ ही साथ यहाँ पर हमें एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल जो है वो देखने को मिल जाती है। अभी बात करते हैं बिल्ट और डिजाइन की। तो यहाँ पर हमें मेटेलिक फ्रेम जो है वो देखने को मिल जाता है। सॉफ्ट सिलिकॉन स्ट्रैप्स यहाँ पर हमें दिए गए हैं, मेटेलिक बकल यहाँ पर हमें देखने को मिलता है और ये जो स्ट्रैप्स है वो रिप्लेसेबल स्ट्रैप्स होने वाले हैं। बैक साइड की अगर बात करूँ तो यहाँ पर हमें पॉलीकार्बोनेट की बॉडी जो है वो देखने को मिल जाती है। यहाँ पर हम सेंसर्स देख सकते हैं और नीचे के साइड यहाँ पर हमें चार्जिंग पॉइंट जो है वो देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों बिल्ट और डिजाइन की अगर बात करूँ तो काफी अच्छी बिल्ट और डिजाइन यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। अभी बात करते हैं डिस्प्ले की। तो यहाँ पर हमें 1.69 इंचेस का HD display देखने को मिलता है जिसका पिक्सल रेजोल्यूशन है 240 × 280 का। दोस्तों इसके आउटडोर विजिबिलिटी भी काफी बढ़िया है, साथ ही साथ रेज टू वेक का रिस्पॉन्स भी हमें काफी बढ़िया देखने को मिल जाता है। तो अभी देखते हैं फटाफट से इस पूरी smartwatch का यूजर इंटरफेस। वॉच UI की अगर बात करें तो जैसे आप टच और होल्ड करोगे तो यहाँ पर आपको वॉच फेसेस जो है वो देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों बिल्ट इन यहाँ पर आपको 5 वॉच फेसेस जो है वो देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आप कस्टम वॉच फेसेस भी सेट कर सकते हो ऐप के थ्रू। ऊपर से नीचे स्वाइप करते ही यहाँ पर आपको पूरा कंट्रोल सेंटर जो है वो देखने को मिल जाएगा। फोन ऑन ऑफ, यहाँ पर आपको vibration, brightness, setting, do not disturb, torch और उसी के साथ साथ वेदर फोरकास्ट के ऑप्शन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। सेटिंग की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको stop watch, alarm, countdown, brightness, vibration on off, theatre mode, reset, power off, about और ऐप QR code के ऑप्शन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। राइट से लेफ्ट स्वाइप करते ही यहाँ पर आपकी स्टेप काउंटिंग मतलब एक्टिविटी ट्रैकिंग जो है वो की जाएगी, sleep monitoring, heart rate monitoring, exercise मतलब स्पोर्ट्स मोड और यहाँ पे आपका वेदर फोरकास्ट जो है उसका भी विजिट यहाँ पर हमें शो हो जाता है। शटर मतलब कैमरा कंट्रोल और उसी के साथ साथ म्यूजिक कंट्रोल के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं।
लेफ्ट से राइट स्वाइप करते ही यहाँ पर हमें हनी कोम मेन्यू जो है वो देखने को मिल जाता है। और उसी के साथ साथ दोस्तों नीचे से ऊपर स्वाइप करते ही यहाँ पर हमें लिस्ट टाइप में मेन्यू जो है वो देखने को मिल जाता है। तो fire boltt ninja 3 के मेन्यू की अगर बात करें तो यहाँ पर हमें मैसेज, स्टेप्स मतलब activity, sleep monitoring, measure heart rate, exercise, SpO2, weather, shutter, player, breathe, flash light, games और सेटिंग्स के ऑप्शन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यूजर इंटरफेस की अगर बात करो तो काफी बेसिक सा यूजर इंटरफेस हमें देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ टच रिस्पॉन्स भी यहाँ पर एवरेज हमें देखने को मिल जाता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, fire boltt ninja 3 में यहाँ पर हमें 3 इनबिल्ट गेम्स भी देखने को मिल जाते हैं। एक है 2048 का पजल गेम, दूसरा है थंडर बैटलशिप और थर्ड है फ्लाईबर्ड मतलब यंग बर्ड। अभी बात करते हैं हेल्थ फीचर्स की, तो यहाँ पर हमारी हार्ट रेट मॉनिटरिंग की जाएगी, SpO2 monitoring, sleep monitoring, breath mode यहाँ पर दिया गया है। साथ ही साथ फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का भी हमें सपोर्ट जो है वो मिलने वाला है। तो अभी देखते हैं इसकी एक्यूरेसी कैसी है। हार्ट रेट मॉनिटरिंग की अगर बात करूँ तो ऑलमोस्ट सेम डाटा ही हमें देखने को मिल रहा था। SpO2 monitoring में एक सिंगल रीडिंग का हमें डिफरेंस जो है वो देखने को मिल रहा था। मतलब दोस्तों यहाँ पर हमारी अच्छी खासी हेल्थ मॉनिटरिंग जो है वो की जा रही है। लेकिन जैसे कि मैं आपको पहले से ही बताते आ रहा हूँ कि हेल्थ पैरामीटर्स के लिए आप ऐसे डिवाइसेस के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते, आपको मेडिकल ग्रेड डिवाइसेस के साथ ही जाना चाहिए। अभी बात करते हैं स्पोर्ट्स मोड की, तो fire boltt ninja 3 में यहाँ पर 60 स्पोर्ट्स मोड जो है वो देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर 60 स्पोर्ट्स मोड यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ इन स्पोर्ट्स मोड को अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड भी किया गया है। और दोस्तों इसकी एक्यूरेसी की अगर बात करूं तो जब मैं 100 स्टेप चला तब यहाँ पर 102 का काउंट आया और जब मैं 200 स्टेप चला तब यहाँ पर 194 का काउंट आया। मतलब दोस्तों यहाँ पर हमारी स्टेप काउंटिंग भी काफी एक्यूरेटली की जा रही है। अभी बात करते हैं वाटर रेजिस्टेंस की, तो दोस्तों ये जो पूरी smartwatch है वो IP68 rated water resistant होने वाली है। मतलब दोस्तों आप इसे स्विमिंग के लिए यूज नहीं कर सकते, पानी के हल्के फुल्के स्प्लैशेस ये वॉच सह सकती है। अभी बात करते हैं बैटरी की, तो दोस्तों कंपनी ने स्पेसिफाई किया है कि यहाँ पर आपको 7 डेज का बैटरी बैकअप मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों मेरे पर्सनल यूज से यहाँ पर आपको 4 to 5 days का बैटरी बैकअप जो है वो डेफिनेटली मिल जाएगा। दोस्तों ये तो बात हो गई पूरी smartwatch की। अभी देखते हैं इसका ऐप का ओवरव्यू। एप्लीकेशन की अगर बात करें तो हमें दाफिट नाम का एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। तो हमने इसे पहले से इंस्टॉल करके रखा है, तो हम लोग करेंगे इसे सिंपली ओपन। ओपन करते ही यहाँ पर हमारे सामने एक सिंपल सा यूजर इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमारी स्टेप काउंटिंग की जाएगी, sleep monitoring, heart rate monitoring, blood oxygen मतलब SpO2, outdoor running मतलब यहाँ पर हमारी स्पोर्ट्स का डाटा जो है हमें देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट स्टेप के ऊपर यहाँ पर हमारी पूरी smartwatch का कंट्रोल हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर हम वॉच फेसेस वगैरह सेट कर सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर हम कस्टम वॉच फेसेस भी सेट कर सकते हैं। उसी के नीचे यहाँ पर हमें स्मार्ट नोटिफिकेशन अलर्ट का सपोर्ट मिलने वाला है। तो दोस्तों आपको कौन से एप्लीकेशन के अलर्ट चाहिए आप यहाँ से सेट कर सकते हो। यहाँ पर आप अलार्म्स वगैरह ऐप से सेट कर सकते हो। कैमरा कंट्रोल का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है।
अदर्स में यहाँ पर आपको और भी कंट्रोलिंग ऑप्शन जो है वो देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आप ऑटो लॉक मतलब स्क्रीन टाइम आउट 20 सेकंड्स तक का मैक्स रख सकते हो। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे नीचे फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का भी सपोर्ट जो है वो मिलने वाला है। तो अभी आते हैं फाइनल कंक्लूजन के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि निंजा सीरीज जो है वो पहले से बजट फ्रेंडली सीरीज होती है फायरबोल्ट की। तो दोस्तों इसका प्राइसिंग है 1799 रुपीज़ और दोस्तों इस प्राइस पॉइंट में यहाँ पर आपको अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी जो है वो देखने को मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, फ्रेम भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है, साथ ही साथ स्ट्रैप की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। और उसी के साथ साथ दोस्तों डिस्प्ले में यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि स्क्रीन टू बॉडी का रेशियो जो है वो काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों साथ ही साथ यहाँ पर आपको 60 स्पोर्ट्स मोड भी देखने को मिल जाते हैं और 3 इनबिल्ट गेम्स भी यहाँ पर दिए गए। तो दोस्तों इस प्राइस पॉइंट में आपको डेफिनेटली सजेस्ट करूंगा कि आप जा सकते हो फायरबोल्ट ninja 3 के लिए। और अगर दोस्तों आप इसे परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक जो है वो मिल जाएगी। तो बस दोस्तों यही था आज की वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। Till then bye bye, this is Ajay Shinde over and out.